Hello friends, अगर आप इंटरनेशनल ट्रेवल करना चाहते हैं तो कॉपी पेन लेकर तैयार हो जाइए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ बेहतरीन Travel Hacks। सबसे पहले तो आप अपने होटल की रिजर्वेशन जितना पहले हो सके उतना जल्दी करा लीजिए। जितना जल्दी मतलब दो महीने पहले नहीं, छह महीने पहले ही करा लीजिए, क्योंकि आपको वीज़ा भी छह महीने पहले ही लगवाना होता है बहुत सारी कंट्रीज़ का। तो तभी आप अपने होटल की रिजर्वेशन अगर करा लेंगे तो आपके एक्सपेंसेस में बहुत ज़्यादा बचत हो जाएगी और आपका बजट बहुत कम हो जाएगा। दूसरा है कि है कि आप अपने ट्रेवल की इटिनरी यानी कि प्लानिंग बिल्कुल अच्छे से कर लीजिए, यानी कि आप कौन सी तारीख को कहाँ पर पहुँचेंगे, उस दिन आप क्या-क्या देखेंगे, अगले दिन आप क्या-क्या देखेंगे, कौन से होटल में आप लंच, डिनर या ब्रेकफास्ट करेंगे, कहाँ कहाँ घूमने जाएँगे, कैसे घूमने जाएँगे, ट्रेन से जाएँगे, बस से जाएँगे या ट्रेन से जाएँगे, वहाँ जाने की क्या-क्या व्यवस्था है, आप जिस रेस्टोरेंट या होटल में डिनर या लंच करेंगे क्या वो उस दिन खुला भी रहता है या बंद रहता है, अगर आप किसी म्यूजियम में जाने का मन बना रहे हैं तो क्या म्यूजियम उस दिन बंद तो नहीं है, इस चीज़ का भी आप पता कर लेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा आसानी रहेगी। इसके अलावा आप उस देश में ट्रेन और बस के प्लान्स को कंपेयर कर लीजिए। कुछ देशों में ट्रेन्स बहुत ज़्यादा सस्ती पड़ती हैं बसेस के कंपैरेटिवली और कुछ देशों में बसेस सस्ती पड़ती हैं ट्रेन्स के कंपैरेटिवली। तो लोकल सफ़र करने के लिए आपको कौन सी व्यवस्था उचित रहेगी इसका भी पता लगा लीजिए और ये भी पता कर लीजिए कि आप एक दिन का, तीन दिन का या छः दिन का अगर ट्रैवल प्लान लेते हैं तो उसमें आपको कितनी बचत हो सकती है। इससे आपका बजट बहुत कम हो सकता है, आपको बहुत आसानी हो सकती है, लेकिन आपको ये सब जाने से पहले ही करना होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि ये है कि जो भी सूटकेस आप अपने साथ लेकर जा रहे हैं तो उस सूटकेस का कलर ऐसा हो जो कि आपको बेल्ट में आसानी से मिल जाए। जब भी हम किसी भी एयरपोर्ट पे उतरते हैं ना तो बेल्ट पर से अपना सूटकेस पहचानना बड़ा मुश्किल हो जाता है। बहुत सारे सूटकेसेस एक साथ गुजरते हैं और कई बार हमारा सूटकेसेस हमारे आंखों के सामने से गुजरकर गायब हो जाता है। तो अगर आप अपने सूटकेस पर कोई धागा बांध देंगे, कोई बेल्ट बांध देंगे, कोई कलर वाला कपड़ा बांध देंगे या सूटकेस ही कुछ अलग हटके कलर का ले लेंगे तो उससे बहुत फायदा हो जाएगा। आप अपने सूटकेस पर कवर भी चढ़ा सकते हैं। उसके करने से फायदा ये होगा कि एक तो आपका सूटकेस स्क्रैच फ्री रहेगा, दूसरा उसको दूर से पहचानना भी बहुत आसान हो जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हैक है और इंटरनेशनल ट्रेवल में बहुत काम आता है, क्योंकि बहुत सारे सूटकेसेस में अपना सूटकेस पहचानने में मैं कई बार धोखा खा चुकी हूँ। एक और इम्पोर्टेंट ट्रेवल हैक ये है कि अगर आप केबिन बैग के लिए कोई हैंगिंग बैग ले रहे हैं तो उसकी जगह आप पिट्ठू बैग लीजिए। बेशक से आप छोटा पिट्ठू बैग लीजिए, उससे आपको शोल्डर पेन नहीं होगा। अगर आप एक साइड में हैंग करेंगे तो आपका कंधा लटक सकता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हैक है, आजमा कर देखिए, आपको बहुत ज्यादा राहत मिलेगी। सबसे इंपॉर्टेंट हैक, आप अपने पासपोर्ट के, अपने फोन के और सभी जो भी जरूरी डॉक्यूमेंट्स हैं सबकी फोटो कॉपी करवा लीजिए और उन सब फोटो कॉपीज को आप जितने भी suitcases, bags, hand bags पिट्ठू बैग्स, सब में एक एक कॉपी रख दीजिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हैक है क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आपके फ्लाइट में बैग मिस हो जाते हैं या आप कहीं पर रास्ते में ट्रेवल करते समय आपका पासपोर्ट खो जाए, भगवान ना करे आपका कोई पर्स चोरी हो जाए, उस समय आपके पास ये डॉक्यूमेंट्स होने से आपको बहुत फायदा मिल सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट हैक है और कभी ना भूलिएगा अगर आप International Travel कर रहे हैं तो। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रेवल हैक जो शायद आपने कभी नहीं सुना होगा वो ये है कि आप जहां पर भी जाना चाहते हैं, ट्रेवल करना चाहते हैं, एक दिन में आप चार जगह छह जगह जितनी भी जगह जाना चाहते हैं उन सबको गूगल मैप पर पिन कर लीजिए। उन सारे प्लेसेस को अगर आप गूगल मैप पर पिन कर लेंगे तो आप घूमते समय एक भी जगह को ना तो भूलेंगे, ना आपसे कोई जगह छूटेगी और आपको घूमना बहुत आसान हो जाएगा। और गूगल पिन करते समय होगा ये कि आप उस रास्ते को अच्छे से पहचान जाएंगे, उस जगह पर आपको क्या ट्रेन से जाना है, ट्रेन से जाना है, बस से जाना है, ये भी आपको हमेशा याद रहेगा। तो इसको करना बिल्कुल ना भूलिएगा। गूगल पिन करने से बहुत आसानी होती है, मैंने आजमाया है। अगर आप लंदन, पेरिस या ऐसी जगह जा रहे हैं जहां पर आपकी शॉपिंग करने की बहुत ज्यादा गुंजाइश है, तो आप ऐसा कीजिए, एक बड़े सूटकेस के अंदर एक छोटा बैग भी डाल दीजिए। यानी कि एक लार्ज साइज का बैग लीजिए, उसके अंदर एक मीडियम स्मॉल साइज का बैग डालिए और उसके अंदर अपनी सारी ट्रेवलिंग की थिंग्स पैक कर लीजिए। उससे ये होगा कि जाती बार तो आपके पास सामान कम होता है, लेकिन आती बार आपके पास जब ज्यादा सामान होगा और आपको एक ज्यादा सूटकेस की जरूरत होगी तो आपके पास एक एक्स्ट्रा सूटकेस होगा। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है जो आपके काम आएगी, क्योंकि जल्दबाजी में एक नया सूटकेस खरीदना बहुत मुश्किल हो जाता है। मैंने आजमाया है, जब मैं जाती हूँ सामान कम होता है, आती बार चार या छह गुना सामान हो जाता है। तो मैं दो लार्ज बैग्स लेती हूँ और उसमें दो मीडियम साइज के बैग्स रखकर उसमें अपना सामान पैक करती हूँ। बहुत ही काम आते हैं फ्रेंड्स ये सूटकेसेस। एक और इम्पॉर्टेंट ट्रेवल हैक ये है कि आपकी जितनी भी इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं, इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, या आपका कॉस्मेटिक का इम्पॉर्टेंट सामान है, या इम्पॉर्टेंट मेडिकेशंस अगर आप यूज़ करते हैं, तो उसको अपने प्राइवेट जो बैग रखते हैं जिसमें प्राइवेट पर्सनल सामान रखा होता है, जो आप कैबिन बैग में लेकर जाते हैं, अपने हैंड बैग में लेकर जाते हैं, उसमें वो ज़रूरी सामान जरूर रख लीजिए। कई बार होता यह है कि ट्रैवल करते समय जब हम एयरपोर्ट पे अपना लगेज कलेक्ट करना चाहते हैं तो वो लॉस्ट हो जाता है और उसके लिए आपको एक दो दिन, एक दो घंटे इंतजार करना होता है। तो अगर आपके पास पर्सनल बैग में इंपॉर्टेंट थिंग्स होंगी बहुत ज़्यादा छोटी छोटी, जैसे आप एक जोड़ी कपड़े रख सकते हैं, इंपॉर्टेंट मेडिकेशंस रख सकते हैं, कॉस्मेटिक्स की दो चार चीज़ें रख सकते हैं, ऐसी छोटी छोटी जो चीज़ें हैं वो पर्सनल बैग में एक कंप्रेस करके रखिए और उसको अपने हैंड बैग में जरूर रखिए। ये बहुत काम आती हैं। लंदन जाते वक्त मेरा भी बैग लॉस्ट हो गया था, उन्होंने कहा दो दिन बाद देंगे, लेकिन मेरे पास पर्सनल सामान था क्योंकि मेरे हैंडबैग में तो मेरे को बिल्कुल भी दिक्कत नहीं हुई। ये बहुत इंपॉर्टेंट हैक है और बहुत काम आता है इंटरनेशनल ट्रेवल में। फ्रेंड्स, इंटरनेशनल फ्लाइट्स अधिकतर लंबी फ्लाइट्स होती हैं। उस समय आपके नेक को प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि आप बैठे-बैठे सो जाते हैं और सोना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो अपने साथ एक नेक पिल्लो ज़रूर रखिए। नेक पिलो ऐसा रखिए जो आपकी बॉडी को भी साथ में नेक के साथ सपोर्ट दे, क्योंकि जब आप ऐसे करके सो जाते हैं ना तो इधर ये पीछे वाला जो एरिया होता है ना, इसको सपोर्ट देते हैं कई नेक पिलोज। तो आप चूज करके सिलेक्ट करके ऐसा पिलो लीजिएगा जो कि आपकी नेक के साथ आपके सर को भी सपोर्ट दे। इससे बहुत फायदा होता है फ्रेंड्स, और आपको स्लीप अच्छी मिलती है तो आपको जेट लैग भी नहीं होता। जेट लैग से याद आया, अगर आपको जेट लैग की समस्या है तो आप अपने साथ एक दो प्रिकॉशंस ले सकते हैं। एक तो आप जेट लैग के लिए दो चार पाँच दिन पहले से ही आप सोने के पैटर्न में अपने बदलाव कर सकते हैं। दूसरे, आप प्लेन में पानी ज़्यादा पीजिए। क्या होता है ना कि हम ट्रैवलिंग के समय पानी कम पीते हैं, उससे भी जेट लैग की समस्या ज़्यादा हो जाती है। अगर आप पानी ज़्यादा पियेंगे तो आपको जेट लैग की समस्या ही नहीं होगी। तो ये दो तीन बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आपको जेट लैग की समस्या नहीं होगी। एयरपोर्ट पर उतरने के बाद अगर आप ब्राइट लाइट में आते हैं तो उससे भी ये समस्या काफ़ी कम हो जाती है। तो कोशिश कीजिए कि जैसे ही आपका जेट लैग की समस्या हो ब्राइट लाइट में जाए, उससे भी ये समस्या जल्दी कम हो जाती है। आज के डिजिटल जमाने में भी आप अपने साथ एक पेन जरूर रखिएगा, वो आपके बहुत काम आएगा। सब कुछ डिजिटल है लेकिन कई जगह पर पेन की जरूरत पड़ जाती है, तो अपने पर्स में एक पेन जरूर रखिएगा फ्रेंड्स। एक और बड़ा ट्रेवल हैक ये है कि वॉशिंग का जो सोप होता है, जो हमारा बाथ सोप होता है ना, उसको स्क्रैप कर लीजिए, यानी कि आलू छीलने वाले पीलर से उसको पील कर लीजिए और उन सबको इकट्ठा करके एक छोटी सी बैग में रख लीजिए। वो पील्स आपके बहुत ज़्यादा काम आते हैं फ्रेंड्स। एक बहुत बड़ा ट्रेवल हैक मैं आपको बताऊं, अपने साथ कॉन्स्टिपेशन पिल्स जरूर रखिएगा या ये सब गोल की भूसी, ऐसी चीज जो भी आप यूज करते हैं वो जरूर रखिएगा, क्योंकि ट्रेवलिंग में ना हमारे ट्रेवलिंग आवर्स अलग-अलग हो जाते हैं, हमारे सोने उठने का कोई समय नहीं होता, इससे हमेशा हमको कॉन्स्टिपेशन की समस्या हो जाती है। इसलिए अगर आप अपने साथ कॉन्स्टिपेशन पिल्स रखेंगे तो आपको बहुत राहत होने वाली है, क्योंकि जब तक हम बिल्कुल फिट नहीं होते हैं ना, तब तक हमारा घूमने में या किसी चीज में मन ही नहीं लगता। और फिट तभी रहते हैं जब हमें कॉन्स्टिपेशन की समस्या नहीं होगी, हमारा पेट बिल्कुल सही रहेगा तो हमें कोई समस्या ही नहीं होगी, हम फिजिकली बिल्कुल फिट रहेंगे, तंदुरुस्त रहेंगे और हमें घूमने में बहुत मजा आएगा। बहुत बड़ा ट्रेवल है कि आजमाया हुआ। फ्रेंड्स, जब भी हम बोर्डिंग कर लेते हैं ना, तो हमारे पास जो हैंडबैग होता है उसमें लिक्विड अलाउ नहीं होता या 100 एम एल या बहुत कम लिक्विड अलाउ होता है, तो आप अपने साथ एक खाली वाटर बॉटल जरूर रखिएगा। वो खाली वाटर बॉटल रखने से आपको बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है, क्योंकि अंदर जाकर आप वाटर बॉटल को फिल कर सकते हैं।
और वो फिल करा हुआ पानी आपके बहुत ज़्यादा काम आता है, क्योंकि अंदर पानी की बोतल छह सौ रुपए से कम की नहीं मिलती और उसके बाद भी आपको ढूंढनी पड़ेगी, खरीदनी पड़ेगी। अगर आपके पास खाली बोतल होगी ना तो आपके बहुत काम आएगी। तो बैग में खाली बोतल जरूर रखिएगा, भरी बोतल को वो मना करते हैं, खाली बोतल को बिल्कुल मना नहीं करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपके पैरों में ये समस्या है कि ट्रैवलिंग करते समय वो सूज जाते हैं तो अपने साथ कंप्रेशन सॉक्स जरूर रखिए। उससे ये फायदा होता है कि अगर आपके पैरों में सूजन आ जाने की समस्या है तो वो नहीं होगी। तो कंप्रेशन सॉक्स बहुत काम आती हैं, पैरों में सूजन बिल्कुल नहीं होती और आप फिट रहते हैं। फ्रेंड्स, जब भी आप ट्रेवल करते हैं तो अपने साथ एक ईयर प्लग जरूर रखिए, अमेजन से ऑर्डर कर दीजिए। वो ईयर प्लग आपके बहुत काम आने वाले हैं। प्लेन जब उड़ता है या जब लैंड करता है तब वो ईयर प्लग्स बहुत काम आते हैं। जो प्लेन में मिलते हैं वो काम नहीं करते, लेकिन आपके साथ लाए हुए ईयर प्लग्स आपके बहुत काम आएंगे। फ्रेंड्स, अपने पासपोर्ट की एक डिजिटल कॉपी भी जरूर रखिएगा अपने साथ, अपने फ़ोन में, अपने लैपटॉप में। उससे होगा ये कि जब भी आपको पासपोर्ट कई जगह दिखाना होता है तो कई जगह तो आपको पासपोर्ट की डिजिटल कॉपी ही दिखाने से काम चल जाता है, आपको बार-बार पासपोर्ट नहीं निकालना पड़ेगा। उससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। काम का नुस्खा है, भूलिएगा नहीं। फ्रेंड्स, एक और सबसे काम का ट्रेवल हैक बताऊं, आपके जितने भी हैवी क्लोथ्स है ना वो आप अपने साथ पहन कर रखिए, उससे आपका लगेज हैवी नहीं होगा और वो पहने हुए कपड़े आप बाद में अपने जो कैबिन बैग है उसमें डाल सकते हैं। जैसे कि आप किसी ठंडी जगह पर जा रहे हैं जहां पर जैकेट्स या गर्म कोट की जरूरत पड़ने वाली है, तो वो अपने साथ अपने हाथ में रख लीजिए, जैसे हम शॉल रखते हैं, क्योंकि यहाँ से हो सकता है कि आप ऐसी जगह से जाएं जहाँ पर बहुत गर्मी हो। अगर वो आपके हाथ में रखा होगा आप आराम से अंदर ले जा सकते हैं, उसको वो वेट ही नहीं करेंगे। अगर आपका लगेज का वेट ज़्यादा हो गया तो उसको वेट नहीं करेंगे अगर आपने हाथ में ले रखा है। और उसके बाद आप प्लेन में जाकर उसको आराम से अपने कैबिन बैग में या पिट्ठू बैग में डाल सकते हैं। तो ये भी बहुत ही कामयाब नुस्खा है, आजमाया हुआ है और बहुत काम आता है। आप अपने साथ इसी तरह अम्ब्रेला भी रख सकते हैं। फ्रेंड्स फ्रेंड्स जब भी आप ट्रेवल कर रहे होते हैं तो अपने साथ प्रीमियम क्रेडिट कार्ड्स जरूर रखिए, उससे आपको लॉन्च की फैसिलिटी मिलती है और आपके बहुत सारे पैसे खर्च होने से बच जाते हैं। क्योंकि International Travel में, कोई भी ट्रेवल में आपको दो घंटे पहले तो कम से कम पहुंचना ही पड़ता है एयरपोर्ट पर, और आपको भूख लगती है और आपको एक ऐसी जगह चाहिए होती है जहां पर आप आराम कर सकें। आपके पास अगर प्रीमियम कार्ड होता है तो उस फैसिलिटी का आप फायदा उठा सकते हैं, आपके पैसे बच सकते हैं, आपको आराम मिल सकता है। लेकिन ये जरूर चेक कर लीजिएगा जाने से पहले कि वो कार्ड वहां पर चलेगा या नहीं, क्योंकि मैंने भी कई बार शुरू शुरू में ऐसे कार्ड बनवाए, बहुत सारे बैंकों के कार्ड सब जगह नहीं चलते हैं। तो इस चीज़ की पूरी तरह जानकारी होने के बाद ही उन कार्ड्स को साथ लेकर जाइएगा। एक दो नहीं, जितने ज़्यादा ले जा सके उतने कार्ड लेकर जाइएगा, क्योंकि कहीं पर कोई सा कार्ड चलता है और कहीं पर कोई सा नहीं चलता। इससे एक फ़ायदा और होगा, आपको पॉइंट्स भी मिलते हैं। जैसे इतने की टिकट ली आपने, इतनी जगह गए और उसके बाद आपको पॉइंट्स मिलते हैं, और उन पॉइंट्स को इकट्ठा करने से आपको अगले ट्रेवल में टिकट में रेट में फ़ायदा होता है। अगले बार की टिकट आपको कम की मिल जाती है, आपके पॉइंट्स जुड़ते जाते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। ये नुस्खा है, आजमाया हुआ बहुत काम आता है और आपके बहुत पैसे बचाता है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, एक बहुत ही कामयाब नुस्खा यह है कि आप अपने साथ एक पैकेट में स्नैक्स ज़रूर रखिए, जैसे कि कोई फ्राइड मूंगफली का पैकेट या फिर सैंडविचेस या कुछ भी ऐसी चीज़ ज़रूर रखिए। कई बार इंटरनेशनल फ्लाइट्स डिले हो जाती हैं, अगर वो थोड़ी देर डिले होती हैं, एक दो घंटे डिले होती हैं, तो वो लोग आपको कोई फैसिलिटी नहीं देते हैं, कोई स्नैक्स नहीं देते हैं। लेकिन अगर ज़्यादा डिले होती हैं, पाँच घंटे से ज़्यादा, तो कुछ एयरलाइंस आपको फैसिलिटीज़ देती हैं। लेकिन अगर आपके पास स्नैक्स होंगे तो वो आपके बहुत काम आते हैं। अधिकतर इंटरनेशनल फ्लाइट्स दो से तीन घंटे आराम से डिले हो जाती हैं और उस समय वो स्नैक्स आपके लिए रामबाण का काम करते हैं। कई बार आपको मेडिसिन लेनी पड़ती है, तब भी वो आपके काम आते हैं। तो अपने बैग में स्नैक्स लिए बिना नहीं जाएं, चाहे आप क्रैकर्स का पैकेट रखिए, चाहे आप कुछ भी रखिए, लेकिन कुछ खाने के लिए जरूर रखिए फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फ्रेंड्स, ट्रैवलिंग बैग जब हम बोर्ड कर देते हैं तो उसमें हमारे को बैटरी या चार्जर रखना अलाउ नहीं होता। वो चार्जर वगैरह हमें अपने हैंड बैग में ही रखने होते हैं। तो हम क्या करते हैं कि जो तार होती है, कॉर्ड्स होते हैं, वो हम अपने लगेज में डाल देते हैं। लेकिन आप ऐसा मत कीजिएगा, वो कॉर्ड्स आपके बहुत काम आते हैं। अगर फ्लाइट्स डिले हो जाती हैं या सपोज भगवान ना करे आपका लगेज लॉस्ट हो गया, तो आपके पास कॉर्ड्स होने से वो बैटरी चार्जर आपके काम आ सकते हैं। इस चीज़ का जरूर ध्यान रखिएगा। आप अपने कॉर्ड्स, तार अपने साथ अपने हैंडबैग में, अपने पर्सनल थिंग्स में ही रखिएगा। तो फ्रेंड्स, इन ट्रेवल हैक से आपको बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है, मैं जानती हूँ। इनको सबको ध्यान रखिएगा, लिख कर रखिएगा। जब भी इंटरनेशनल ट्रेवल करें, इन सब चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे तो आपको बहुत फायदा होने वाला है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इतने काम की इन्फॉर्मेशन मैं आपको देती रहूँ, दुनिया घुमाती रहूँ और आपको अपनी आंखों से पूरा संसार दिखाती रहूँ। बहुत जल्द मिलते हैं एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए ध्यान रखिएगा, मिलते रहिएगा।